बच्चों, मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav Shikshan पे स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज मैं आपको कुछ बेहतरीन सवालों को हल कराने जा रहा हूँ, चाल, समय और दूरी। इसके ऑलरेडी मैंने दो वीडियोस बना रखे हैं जिसमें मैंने इसके बेसिक्स फंडा को समझाया था। देखिए, कुछ सवालों को मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसको देखिए। एक बस यात्रा की पहली 100 किलोमीटर दूरी तीन घंटे में और दूसरी 100 किलोमीटर दूरी दो घंटे में तय करती है। बस की पूरी यात्रा की औसत चाल ज्ञात कीजिए। अब ये देखिए, औसत चाल मैंने बस नहीं बताया था, तो आज मैं इस, इस तरह के प्रश्न बताने जा रहा हूँ। देखिए, दूसरा प्रश्न देखिए आपके सामने होगा। एक बस स्टेशन ए से स्टेशन बी तक की दूरी 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और वापसी में 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से यात्रा करती है। बस की का की औसत चाल ज्ञात कीजिए। अब देखिए, दोनों ही सवाल औसत चाल के हैं, तो आखिर इन सवालों को हल कैसे किया जाए, तो आइए मैं अब आपको समझाने जा रहा हूँ। और आपसे बस बच्चों रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिन बच्चों ने व्हाट्सएप ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है वो डिस्क्रिप्शन में मैंने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है। ऑलरेडी 2200 यानी कि 2200 बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी बच्चों ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपकी फ्री की तैयारी एकदम आराम से हो सके। और बच्चों, मैं गवर्नमेंट टीचर हूँ, सरकारी अध्यापक हूँ, और मुझे कोई भी कोर्स बच्चों या कुछ भी जो मटेरियल है मुझे बेचना नहीं है, सब कुछ फ्री है आप लोग के लिए बच्चों, ठीक है। और मैं अपने स्कूल से ऑलरेडी बच्चों को नवोदय विद्यालय और विद्या ज्ञान जैसे प्रवेश परीक्षाओं में निकाल रहा हूँ और मेरे बच्चे उन स्कूलों में पढ़ रहे हैं। उनके इंटरव्यूज़ मेरे चैनल पे हैं बच्चों कि आप किस तरह से तैयारी वो बच्चे किए थे, तो आप भी उस तरह से तैयारी करेंगे तो आपका भी सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब आइए आज के सवाल को आता मैं समझाता हूँ। ये देखिए आपके सामने एक मैं फॉर्मूला लिखा है, दिख रहा होगा, औसत चाल। औसत चाल को इंग्लिश में अगर जो बच्चे लिखना चाहते हैं एवरेज स्पीड कर लें, ठीक है। एवरेज स्पीड, मैंने स्पीड और ये सब चीज़ें वेलोसिटी बताई हुई है। कुल दूरी, कुल दूरी यानी कि टोटल डिस्टेंस, ठीक है, टोटल डिस्टेंस बटे कुल समय, तो यहाँ कर लेंगे टोटल टाइम, टोटल टाइम। यही इसका जो पहला सवाल दिखाया था, देखिए इसी तरह के फॉर्मूले से आपको हल करना है। तो जितनी दूरी दी हुई है दोनों दूरी को जोड़ लीजिए और जितना समय दिया हो उसको समय को जोड़ लीजिए और इस फॉर्मूले में आप डाल दीजिए, ठीक है। तो जैसा पहला सवाल आपने देखा, फिर मैं दिखा दे रहा हूँ। एक बस यात्रा की पहली 100 किलोमीटर दूरी, पहला 100 किलोमीटर दूरी जो है तीन घंटे में, तीन घंटे में तय करती है, ठीक है। और जो दूसरी 100 किलोमीटर दूरी है, केएम लिख दे रहा हूं मैं इसके बदले में, ठीक है, किलोमीटर को दो घंटे में तय करती है। अब इसकी औसत चाल पूछ रहा है, तो देखिए मैं आपके सामने दिख रहा होगा, दूरी देखिए दोनों दी हुई तो दोनों को जोड़ लें भाई, 100 और 100 कितना हो गया 200, कुल समय जोड़ लीजिए कितना हो गया भाई 5 घंटे। बस औसत चाल के लिए बस उस फॉर्मूला में आप डाल दीजिए, ठीक है। औसत चाल बराबर क्या होता है, कुल दूरी, कुल दूरी हो गई 200, ठीक है, बटे आपका समय कितना है 5 घंटे, ठीक है। अब आपको पता है, मैंने बताया हुआ है, नीचे की संख्या हमेशा ऊपर संख्या क्या करती है, भाग देती है, काटती है। तो फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो आगे आपका 40 किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए कुछ भी समय नहीं लगा, ये सवाल हल हो गया। ठीक है, और आज और भी बेहतरीन सवाल हैं। इसके अलावा एक और सवाल तो अभी बताने जा रहा हूँ औसत का, कुछ अलग सवाल हैं जो आपकी परीक्षा में बदल के आ सकते हैं। अब देखिए दूसरा सवाल जैसा आपको दिख रहा है, एक बस स्टेशन ए से स्टेशन बी की दूरी 10 घंटे किलोमीटर की चाल से और वापसी में 15 किलोमीटर घंटे की चाल से यात्रा करती है, बस की औसत चाल ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब ये देखिए आपके सामने ये मैं बना दे रहा हूँ, स्टेशन ए मान लीजिए और ये स्टेशन बी मान लीजिए। ठीक है, तो इसकी जो जब इधर से मान लीजिए जब जाता है ए से बी की तरफ, ए से बी की तरफ ये बस जा रही है, ठीक है, तो इसकी चाल है 10 किलोमीटर प्रति घंटा, 10 किलोमीटर प्रति घंटा को मैं आवर लिख देता हूँ। ठीक है, अब ये बस जब लौट रही है, जब इधर से बी से ए की तरफ लौट रही है तो इसकी चाल हो जाती है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, K M per hour, H R लिख दे रहा हूँ बच्चों। ठीक है, अब इसमें औसत चाल, अब देखिए ये आप खुद सोच सकते हैं कि ऊपर वाला फॉर्मूला, ये जो ऊपर वाला फॉर्मूला है वो कैसे अप्लाई होगा। हम कुल दूरी तो हम जान ही नहीं रहे हैं, ना ही कुल समय निकाल जान रहे हैं। इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें आपकी स्पीड या चाल दी हुई है। ठीक है, तो इस तरह के चीज़ों के लिए बच्चों एक अलग फॉर्मूला है। ठीक है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, औसत चाल, औसत चाल बराबर हो जाएगा। अब इसका एक जनरल फॉर्मूला बता देता हूँ, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। मान लीजिए भाई यहाँ तो 10 दिया है, मान लीजिए ये दिया रहता है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा और ये वाला दिया रहता है मान लीजिए वाई किलोमीटर प्रति घंटा, क्योंकि सवाल में तो भाई बदल के कैसे भी आ सकता है, 10 की जगह 20 दे देगा, 15 की जगह 75 दे देगा, कुछ भी हो सकता है। तो हमने मान लिया कि एक तरफ से जाने में उसकी एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार थी उधर, और दूसरी तरफ से लौटने में, क्योंकि दूरी देखिए समान है, यहाँ दूरी जो है वो एक समान है, दूरी में कोई अंतर नहीं, बस चाल में अंतर है। ठीक है, तो और इसको मान लिया हमने वाई, तो इसका जो फॉर्मूला है बच्चों आप एकदम ध्यान कर लीजिए, two X Y by X plus Y. ये देखिए फॉर्मूला निकाला भी जा सकता है। अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि सर ये फॉर्मूला कैसे निकल के आया तो मैं इसको बता दूंगा बच्चों। ठीक है, तो आपको लेकिन कमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, कि सर इस फॉर्मूला को बता दीजिए फॉर्मूला कैसे निकल के आया। और बच्चों देखिए, अगर आप वीडियोस मेरे देख रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखा कीजिए कि आपको वीडियो कैसा लगा, ताकि मैं इसी तरह से समझा के आपको आपके लिए और मैं वीडियोस बना सकूं। और दूसरी बात ये कि जो बच्चे अभी नए जुड़े हैं उनसे बताना चाहूँगा कि वो ज़रूर चैनल का प्लेलिस्ट ज़रूर देखा करें।
प्लेलिस्ट में मैंने 25 वर्षों के आए हुए जो प्रश्न हैं टॉपिक वाइज ऑलरेडी हल करके बताए हुए हैं, ठीक है, तो आप उसको देख लीजिए। और जिन बच्चों की मैथ्स बहुत ही कमज़ोर है, क्योंकि बच्चों नवोदय विद्यालय में मैथ्स ही डिसाइडिंग फैक्टर है, क्योंकि मैथ्स से ही सिलेक्शन होगा आपका, ठीक है। और जहां आपने तीन चार सवाल से ज़्यादा गलत किए पूरे प्रश्नों में, अस्सी प्रश्न आते हैं, अस्सी प्रश्न में से जहां आपने तीन चार तीन चार पाँच सवाल गलत किए तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। और बच्चों आपको बताना चाहूँगा जो गणित है वो कक्षा छः और सात तक के स्तर के कुछ प्रश्न आते हैं, वही आपको बाहर निकालते हैं। तो यहाँ आप एकदम बच्चों फ्री में तैयारी करने वाले हैं। अब देखिए जो सवाल मैंने आपको दिखाया है उसको हल कैसे करेंगे। ये देखिए, बस हमें दोनों की चाल पता है तो हम फॉर्मूला में डाल देते हैं टू गुणे एक, एक को हमने दस ले लिया, एक को हमने पंद्रह ले लिया वाई को। बस यहाँ पे इसको जोड़ लीजिए, दस प्लस पंद्रह, दोनों चालों को हमें जोड़ना था, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि इसको अभी ऐसे ही रहने देते हैं, कारण क्या है कि हमें ऊपर नीचे अभी काटना है, ठीक है। दस और पंद्रह को जोड़ लीजिए, कितना हो गया पच्चीस। अब हम देखिए पहाड़ पढ़ के इसको काट देते हैं, ठीक है। तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है। अब थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो आगे आपका कितना ट्वेल्व किलोमीटर प्रति घंटा। ये देखिए औसत चाल निकल आई। तो आसानी से आपको देखिए ये प्रश्न समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए आपको एक और प्रश्न मैं दिखा रहा हूँ। देखिए बच्चों काफ़ी अच्छा प्रश्न है, आपको दिख रहा होगा। एक कार 400 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में तय करती है, ठीक है। दूरी दिया हुआ है, समय दिया हुआ है। यदि उसकी चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी जाए, ठीक है, तो वह 330 किलोमीटर, 330 किलोमीटर की दूरी कितने समय में तय करेगी। देखिए ये एकदम अलग सवाल है, ठीक है। तो आखिर इस प्रश्न को हम कैसे हल करेंगे बच्चों। देखिए सबसे पहले इस तरह के सवाल के लिए हमें उसमें देखिए दूरी दी हुई है, ठीक है, दूरी या डिस्टेंस, ठीक है, दूरी या डिस्टेंस डी बराबर दी हुई है 400 किलोमीटर, ठीक है। और क्या दिया हुआ है हमारा समय दिया हुआ है, समय बराबर या टाइम, टाइम बराबर कितना है आपका 8 घंटे। इसमें हमें क्या निकालना होगा, दूरी समय दिया तो हमें क्या निकालना होगा, उसकी वास्तविक चाल। भाई चाल बढ़ाई जाएगी ना, ठीक है, जो उस समय चाल थी पहली वाली चाल, क्योंकि इसके बाद हमें 10 किलोमीटर की चाल बढ़ानी है, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, ठीक है, दूरी बटा समय। तो इसको हम डाल देते हैं 400 बटे आठ, आठ से काट दीजिए, एट वन जा एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी, यानी कि फिफ्टी, फिफ्टी किलोमीटर प्रति घंटा की उसकी चाल थी जब उसने 400 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में तय की। अभी देखिए क्लियर हो गया। अब यहाँ पर क्या किया जा रहा है, इसकी चाल बढ़ा दी जा रही है, मतलब कि अब जो नई चाल होगी, नई चाल कितनी होगी, 10 बढ़ा दिया भाई पुरानी चाल से 50 थी, प्लस 10 बढ़ा दिया, नई चाल कितनी होगी, 60 किलोमीटर प्रति घंटा।
साठ किलोमीटर प्रति घंटा हो गई। और दूरी देखिए, नई दूरी दी हुई है, नई वाली जो दूरी है वो दी हुई है 330 किलोमीटर, 330 किलोमीटर। अब हमसे पूछ रहा है कि नया समय कितना लगेगा, तो नया वाला समय फिर लिख दें भाई, क्योंकि सब कुछ बदल गया है, नया समय बराबर क्या होगा। आपको बताया मैंने कि बच्चों फॉर्मूला इसका याद नहीं करना है, बस क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो नई दूरी, जो दूरी नई वाली दूरी बटा चाल, यानी कि स्पीड, ठीक है, तो दूरी बटा चाल हिंदी में भी लिख दूं, ठीक है। तो इसी फॉर्मूला में बस हम डाल देते हैं, तो 330 बटे साठ, ठीक है, इसको हम काट दें, आ, फिर थ्री से काटें, थ्री टू जो सिक्स, और ये आ गया आपका इलेवन, ग्यारह बटे दो, ग्यारह बटे दो को अगर हम उसमें बदलते हैं आ, मिश्र भिन्न में, टू फाइव ज़ा टेन, वन, उल्टा भी याद रखिएगा मैंने बताया हुआ है, five whole one by two घंटे। तो ये बच्चों आपका उत्तर आ गया। तो ऑप्शन से देख लीजिएगा कि कौन सा उत्तर आपका सही है, साढ़े पाँच घंटे या पाँच घंटे। बच्चों ऐसे भी लिख सकते हैं, आपको पता ही है, पाँच घंटे और आधे घंटे को भाई तीस मिनट लिख सकते हैं, पाँच घंटे तीस मिनट। तो ऑप्शन में देखिए आपका दोनों हो सकता है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा कि भाई ये कैसे आया या क्या हुआ, क्योंकि एक घंटे में होता है आपका साठ मिनट, तो आधे घंटे में कितना होगा, दो से भाग दीजिए तीस मिनट, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा लगा होगा ये प्रश्न आपको। अब आइए एक और प्रश्न देखें। प्रश्न आपके सामने बच्चों दिख रहा होगा, दो बसों की चालों का अनुपात। अब यहाँ अनुपात का प्रश्न आ गया, फाइव इस टू एट है। यदि पहली बस की चाल 40 किलोमीटर प्रति घंटा है तो दूसरी बस की चाल क्या है। देखिए काफ़ी अच्छा प्रश्न है बच्चों। देखिए जब भी अनुपात के प्रश्न हो तो उसको अनुपात में ही हमें लेना होता है, ठीक है। तो जैसा कि चाल जो है, पहले वाली बस की जो चाल है वो कितनी आपकी है, वो है आपकी 40 किलोमीटर प्रति घंटा, ये सवाल दिया हुआ है, ठीक है। और दूसरी का नहीं दिया है तो हमने मान लिया कि जो दूसरी वाली थी कार, उसकी जो औसत चाल हमने मान लिया कि x है, वो कितनी है, x kilometre प्रति घंटा, ठीक है। अब इसमें देखिए जो दिया हुआ है, अब अनुपात हम लेंगे, ठीक है। सवाल बोला चालों का अनुपात, तो चाल ले लें पहली वाली का दूसरी वाली का, ठीक है। उसका अनुपात जो रेशियो कितना दिया हुआ है, पाँच बटे आठ, ठीक है। मैंने आपको क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम बताया हुआ है कि कैसे हल करना है। इसमें देखिए चार चीज़ें हैं कुल, और चार चीज़ों में से तीन चीज़ हमेशा पता रहेगी जब भी क्रॉस मल्टीप्लाई करेगा। अब हमें यहाँ निकालना है x, तो हम क्या करेंगे, x को ऊपर ले जाएंगे और आठ को इधर ले आएंगे, ठीक है। चालीस गुणे आठ बराबर पाँच गुणे एक्स। इसलिए मैं बेसिकली आराम से समझा रहा हूँ, इसको पलट के लिख दीजिए, पाँच गुणे एक्स बराबर चालीस गुणे आठ। अब x को अकेला करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई हम करेंगे तो पाँच कहाँ चला जाएगा, इसके नीचे। ठीक है, तो हम इसके नीचे ले जा रहे हैं x निकालने के लिए। फाइव वन जा फाइव, फाइव एट जा फोर्टी। ठीक है, तो एट एट जा कितना होता है, सिक्सटी फोर। तो ये आपका आ गया सिक्सटी फोर किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए कितने आसानी से ये सवाल हल हो गया। बस आपको तरीका पता होना चाहिए था कि किस तरीके से ये सवाल हल होंगे। बच्चों आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Thank you, thank you very much.